नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट इन दोस्ट डॉक्टर दीपक अडवानी अमें मेरे चानल होमिपेथिक वाइन्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सब लोग परिचित है कि मैं आप लोगों के लिए डेवाइडे न्यू वीडियो यो किसी भी होमेपेथिक विजीशन के क्लिनिक पर आपको देखने को मिलेगी नक्स वोमिका के बारे में पॉईजन नट इसका कॉमन निम होता है उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी देना जा रहा हूँ तो इस वीडियो को आप पूरा देखेगा इसकिप नहीं कि कीजिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि हुमेपेथिक वाइंस पर ही आपको मिलती है किसी भी मैडिसन डिजीश के बारे में संपूर्ण जानकारी तो सब्सक्राइब करने के लिए आपकी स्क्रीन के राइट साइड में रेट कला बटन दिय गंटी नुमा बैल आइकन दिया उसे भी जरूर पुष्ट कीजिएगा उससे हो गाई कि जैसा ही को मेरा नया वीडियो पब्रिश करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन उसके लेटेट अब देट जो नोटिफिकेशन ने आपके पहुंच जाएगा और आप उसे अच्छी उमीका के बारे में नक्सी बीब जाने करें चाहं का एक्चुली यह सूर्स हास मैं रहता करता है अइसका फ क्रिंदक्रम hug झाने हैं झायगा इसका है क्योंकि प्लाट सब्स्टेंस है प्लां में प्लांड जो एरिया होते हैं वहां पर आपको इजली देखने को मिल जागा है छोटा पौदा होता है छोटी पतिया होती है इसका जो फूट होता है नट शेल के अंदर कवर होता है और जो भी मैडिसन इसका हुमिपथिक में फार्मिसेटिक कंपनी मदर टिंचर या पोटेंसी में बना चाहूंगा कि यह जो मैडिसन है नक्सोमिका होमिपथि में एजब पॉलिक्रेस्ट मैडिसन के रूप में यूज किया जाता है पॉलिक्रेस्ट से मेरा दात्पर या मतलब यह है कि आपके पूरे शरीर के किसी भी डिजीजन सिम्टम को कवर करने के लिए बहुत ही उंदा बहुत ही बड़िया मेडिसन है एड टू टोसिर से लेकर पाऊं तक अगर कोई भी डिजीज या कोई भी सिम्टम होता है उसके लिए एक बार आप लोग नक्सोमिका के बारे में सोच सकते हैं इतनी बहतरीन मेडिसन है वाइडेस रेंज में होमिपैथिक सिस्टम में कर सकते हैं उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इसका परसंज होता है उसका फिजीकली बनावाट या उसकी मेंटली सिचुएशन कैसी होती है इसका जो पेशेंड होता है चाहे वो मेल हो या फीमेल हो बड़ जादा तर मेल सी डॉमिनेट करते हैं इसको लेने के गुसा जल्दी आ जाता है चिर्चिडा भी जल्दी हो जाता है चुट चुटी बात पर काफी परेशान हो जाता है तो ये नक्सोमिका के पेशेंट का एक सुभा होता है तो इसको हम लोग क्लिनिकल प्रैक्टिस के साफ से पता रहा हूं हम लोग कैसे देखते हैं पाद ये बताना चाहूंगा उन पेशेंट्स के लिए मैडिसन बहुत ही लाप्रद होती है बहुत ही यूसफुल है जो कि सेडेंटरी लाइफस्टाइल जी रहे हैं सेडेंटरी लाइफस्टाइल से मेरे कहने का यह मतलब है जो कि दिन बर ऑफिस वर्क में रहते हैं हो चाहे वो मेल्स हो या फीमेल्स हो वरकिंग वोमेन हो वरकिंग मेल हो उनके लिए बहुत जादा रहता है जो कि हर टाइम काम के बोज तले दबे रहते हैं स्ट्रेस काफी रहता है उन्हें सिटिंग का जॉब होता है टेंशन काफी रहती है उसकी वज़े से उनकी पूरी जो लाइफस्टाइल है वो बिगड़ जाती है तो यह वहाँ बहुत बढ़िया काम करती है और एक बात और बताना चाहूंगा यह उन उन पेशंट्स में भी अच्छा काम करती है जो की एक्सेसिव मात्रा में तामसिक चीजे यू उसकरते हैं जैसा कि नन्वेश यूस करते हैं वाइन उसकरते हैं उन पेशंट्स के लिए भी बहुत ही बढ़िया काम करती है नक्सोमिका bad habits के लिए antidote के लिए bad habits के antidote के लिए बहुत बढ़िया medicine का role play करती है नक्सोमिका counter action रहता है अगर आप कसी भी allopathic medicine का chronic समय से लंबे समय से use करने तो उसको counter act करने के लिए भी उसके प्रभाव को खत्म करने के लिए भी नक्सोमिका का उपियो किया जाता है इसका जो patient होता है excessive कोई भी चीज करता है वो excessive मातरा में करता है बड़ा ही ardent character का जैसे मैंने बताया वो patient होता है इसकी बारे में मैं आपको बता दिला हूँ कि इसका जो digestive system पर role play होता है in a clinical practice के अंदर patient का जो पेठ है एक बार में साफ नहीं होता है unsatisfied motion होता है पहली बार जाएगा easily fresh नहीं होगा उसे लगेगा दुबारा जाओ ऐसी हाजात होती है patient के लिए constipation के अंदर hard stool होता है काफी तकलीफ होती है piles के अंदर भी इस medicine का बहुत ही hemorrhoids इसको कहते हैं बावासी उसके अंदर भी बहुत ही बेतरीन रोल देखने को मिलता है नक्स वो मिगागा क्योंकि जितना sedentary life जियेगा patient जितना alcohol non wage और stress से ग्रसित रहेगा तो पेट पर सबसे जादा digestive system भरी प्रभाव पड़ता है उसके करण constipation, gastric problem paid full ना, आपरा आना बेचैनी रहना जो सिर्दर्द हो जाता है gastric complaint के कारण उससे ग्रसित हो जाता है patient तो उस condition में नक्स वो मिका से better होमियोपैथी में कोई medicine नहीं है इससे आप 200 potency में यूज करें, बहुत अच्छे results रेखने को मिल सकते हैं, और आपको एक बात बताना चाहूँगा, अगर कोई व्यक्ति जादा मात्रा में alcohol consumption कर रहा है non-veg eating कर रहा है उसकी वज़े से अगर constipation का शिकार हो गया है या पाइल्स की condition पेशिंट पहुँच गया है वहाँ पर नक्सुमिका का सबसे पहले क्लिक करती है नक्सुमिका उससे आप चाहे रात को सोते वक्त चार पांच बुद एक चमश पानी में या डारेक जीब पे लें तो इतने अच्छे results मिलते हैं कि उसको हम मैं आपको बता नहीं सकता काफी बड़िया medicine है यूँज चीज के लिए और जो भी लोग लंबे समय से जिस तरह से कोई चूरन वगर है लेक्जेटिव प्रॉनिक लेक्जेटिव चाहे वो ऐलोपेदिक हो या आयुरुएदिक हो किसी का भी किसी भी तरह का कोई लेक्जेटिव लंबे समय से यूज कर रहे हैं उसको एंटिडोट करने के लिए भी नक्सोमिका बहुत बेतरीन काम करती है तो एक कुछ समरी होई नक्सोमिका के बारे में किस तरह से digestive system पर काम करती है किस तरह से whole over body पर इसका action होता है इस बारे में अगर आप और कुछ ज़्यादा जानका रिप्राप्ट करना चाहते हैं तो आप comment section में email जो है description link में मैंने दे रखा है वहाँ पर अपनी queries बेश सकते हैं मैं उसका reply दने की कोशिश करूँगा तो जोड़े रहिएगा next videos के लिए मेरे साथ homeopathic wines पर like and share बिलकूल कीजेगा और channel को पर जरूर subscribe कीजेगा thank you